Friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में बहुत ही पौष्टिक फल आंवला के बारे में जानकारी देना चाहती हूँ। आंवला, जिसे इंडियन गूसबेरी के नाम से भी जाना जाता है, इसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए ये पेट के लिए तो बहुत ही गुणकारी होता है। साथ ही साथ आयुर्वेद में और भी बहुत जबरदस्त फायदे बताए गए हैं। पर दोस्तों, आंवला खाने से पूरी तरह से लाभ तभी मिलता है जब हम उसका उपयोग सही तरह से और सही समय पर करते हैं। तो चलिए जानते हैं आंवला खाने का सबसे सही तरीका क्या है, आंवला हमें कब खाना चाहिए और कब नहीं खाना चाहिए, आंवला खाने का सही तरीका क्या है तथा किस तरह हमें इसका सेवन करना चाहिए, एक दिन में कितने आंवले हमें खाने चाहिए। साथ ही जानेंगे रोज एक आंवला खाने से हमें क्या लाभ मिलेगा और किन लोगों को आंवला का सेवन नहीं करना चाहिए। इसलिए फ्रेंड्स, इसमें मैं आंवले का कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगी, इसलिए ये वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, आंवला एक सुपर फूड की श्रेणी में आता है। इसको अमृत फल भी कहा जाता है क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए अमृत के समान है। ये एक ऐसा फ्रूट है जिसमें संतरे से भी 20 गुना विटामिन सी होता है और इसकी खास बात यह है कि इसको लंबे समय तक स्टोर भी किया जा सकता है, पर ध्यान रहे इसे सुखाकर ही स्टोर करें। रोजाना आंवले का उपयोग हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होता है क्योंकि आंवले में भरपूर मात्रा में विटामिन सी और ए पाया जाता है और इसके साथ ही इसमें zinc, calcium, manganese, potassium, phosphorus और फॉलेट से भरपूर आंवला शरीर में जो शरीर में टॉक्सिक होते हैं उनको बाहर निकालकर लीवर फंक्शन को भी बेहतर बनाने का कार्य करता है। साथ ही ये आपकी फिजिकल और मेंटल हेल्थ के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आंवला खाने का सही समय क्या है तथा तो किस वक्त हम इसका सेवन करके भरपूर लाभ उठा सकते हैं। अगर आप कच्चा आंवला खाते हैं तो इसे खाने का सबसे सही तरीका या सही समय सुबह खाली पेट होता है, पर इसमें विटामिन सी की मात्रा बहुत अधिक होती है जिस वजह से ये एसिडिक एसिड भी बनाता है। तो इसलिए कुछ लोगों को सुबह खाली पेट खाने में डिस्कम्फर्ट फील होता है, इसलिए ऐसे लोगों को दोपहर को खाना खाने के साथ या खाना खाने के बाद आप इसको खा सकते हो, या आप 3 से 4 बजे तक भी लेते हो तो सही है। आंवले की तासीर फ्रेंड ठंडी होती है, इसलिए आप रात के समय में आंवला ना खाएं तो अच्छा है क्योंकि कई लोगों को ये सूट नहीं करता है। इससे सर्दी, खांसी और जुकाम भी हो सकता है, पर आप आंवले के चूर्ण का सेवन रात के समय भी कर सकते हैं। और इसको आप भोजन करने के बाद एक चम्मच ले लीजिए, साथ में ऊपर से पानी ले लें तो बहुत ही फायदा होगा।
आइए अब मैं बताती हूँ कि आंवला खाने का सही तरीका क्या है और किस तरह आप इसका सही तरह से सेवन कर सकते हैं। वैसे तो इसे खाने का सबसे सही तरीका है कि आप इसे काले नमक और काली मिर्च के साथ खाएं। इससे आंवले का जो खटास होता है वो थोड़ा कम हो जाता है। पर एक बात का ध्यान जरूर रखें कि इसे खाने के कम से कम एक घंटे बाद तक दूध, चाय, कॉफ़ी का सेवन ना ही करें तो ठीक होगा। पर दोस्तों, अगर आपको कच्चा आंवला खाना ना पसंद हो तो आप इसका मुरब्बा, अचार या कैंडी बनाकर भी खा सकते हैं और आप इसे दोपहर के सलाद के रूप में भी ले सकते हैं और आप इसे चटनी बनाकर भी शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप रात में इसका चूरन खाएं तो पेट की समस्या भी दूर होगी। दोस्तों, पर किसी को कच्चा आंवला सूट नहीं करता है तो आप इसे डायरेक्ट ना लेकर इसका जूस बनाकर भी ले सकते हो और इसका भरपूर लाभ उठा सकते हो। और अगर आपको केवल आंवले का जूस ना पसंद हो तो इसमें कैरेट या बीट रूट को मिलाकर इसका डेली एक गिलास जूस पिएं और ये भी ज़्यादा लाभकारी होगा। दोस्तों, ये तो मैंने बताया आंवला खाने का सही तरीका और समय क्या है, पर अगर आप इसका सेवन सही मात्रा में नहीं करते हो तो ये फायदा करने की जगह नुकसान भी करता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि दिन भर में कितना आंवला खाना चाहिए। वैसे तो आप दिन भर में कम से कम एक आंवले का सेवन जरूर करना चाहिए तथा ज़्यादा से ज़्यादा खाते हैं तो एक चम्मच से ज़्यादा ना खाएं। मतलब कि आप दिन भर में एक आंवला खाएं या एक या दो आंवला खा सकते हो। और अगर आप चूरन लेते हो इसका तो सिर्फ एक चम्मच ही चूरन लें, उससे ज़्यादा ना लें। और दोस्तों, आंवले की जो तासीर होती है वो ठंडी होती है, इसलिए आप इसका प्रयोग ज़्यादा ना करें, नहीं तो ये नुकसान भी कर कर सकता है। आइए अब हम बात करते हैं आंवला खाने के फायदे क्या हैं। तो सबसे पहली बात, आंवले में विटामिन ए और सी की मात्रा बहुत अच्छी होती है, इसलिए त्वचा को फायदेमंद रखने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। यह हमारे स्किन के दाग धब्बे दूर करता है, साथ ही साथ हमारे चेहरे में झुर्रियाँ हैं, रिंकल्स हैं, उनको हटाने में भी मदद करता है, जिससे हमारी त्वचा चमकदार होती है। दूसरा, साथ ही इसमें विटामिन सी भी होता है और विटामिन ए भी होता है, इसलिए ये हमारी आंखों के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। इसको डेली एक आंवला खाने से ये आंखों की रोशनी को भी बढ़ाता है और इसमें मोतियाबिंद की समस्या नहीं होती है, वो दूर होती है। तीसरा, इसके साथ ही साथ आंवला हमारी पाचन शक्ति बढ़ाने में भी मदद करता है। जी हाँ, आंवला में उच्च स्तर का फाइबर होता है जो डाइजेशन को ठीक रखता है और अगर आप आंवले का सही मात्रा में रोज सेवन करते हो तो इससे कब्ज की जो समस्या होती है वो भी दूर हो जाएगी। एंड फ्रेंड्स, आंवले में कैरोटीन, विटामिन ई और आयरन भी होता है जो कि बालों को चमकदार बनाता है और साथ ही इसकी ग्रोथ को भी बढ़ाने में मददगार होता है। तो अगर आप नियमित रूप से आंवले का सेवन करते हो तो इससे बालों के झड़ने की समस्या भी दूर हो जाती है और बाल अच्छे ग्रोथ करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको बहुत जल्दी थकान महसूस होती है और आप थोड़ा सा भी काम करने में थक जाते हो, शरीर में एनर्जी की कमी महसूस होती है, तो उन्हें डेली आंवले का सेवन जरूर करना चाहिए। आंवले में मौजूद विटामिन सी न केवल आपको एनर्जी देता है, बल्कि साथ ही साथ यह आपके शरीर के जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको भी बढ़ाता है और इम्यूनिटी भी बूस्ट करता है। दोस्तों, रोजाना सुबह कच्चा आंवला खाएं, इसका जूस पिएं और आपके शरीर की जो चर्बी है वो भी कम होती है। इसका कारण ये कि इसमें बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होता है, साथ ही विटामिन सी भी होता है, जिससे जल्द वेट लॉस होता है। इसके अलावा आंवला दिल को भी हेल्दी रखता है। जी हाँ, इसमें भरपूर विटामिन सी पाया जाता है, जो कि बैड कोलेस्ट्रॉल को, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को भी कम करता है और गुड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाता है। इसके अलावा अगर आप, आपका खून पतला करने की सॉरी, इसके अलावा क्या होता है ना, ये जो जो कोलेस्ट्रॉल है हमारे शरीर में उसके लेवल को बैलेंस करता है और ये दिल की बीमारी, जिसकी वजह से जो दिल की बीमारी है उसका खतरा कम हो जाता है। आंवले का भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है और इससे कि हमारी हड्डियां भी मजबूत होती हैं। तो फ्रेंड्स, ये बात हो गई आंवले का सेवन करने से हमें क्या लाभ होता है, लेकिन आंवला कब नहीं खाना चाहिए और किन लोगों को नहीं खाना चाहिए ये भी हम आपको बता रहे हैं। अगर आप डायबिटीज़ हैं या हाई ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ ले रहे हो तो आपको आंवले का सेवन करने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सलाह लेनी चाहिए। एंड इसके साथ अगर आप खून पतला करने की दवाएं खा रहे हैं तभी आपको आंवले का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही प्रेग्नेंट लेडी को भी इसका सेवन से परहेज करना चाहिए। अगर आपने अभी अभी सर्जरी करवाई है तब भी आपको आंवले का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा जिसे एलर्जी की प्रॉब्लम है उसको भी आंवले का सेवन नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, ज़रूरत से अधिक अगर आप आंवले का सेवन करते हो तो स्किन ग्लो होने की जगह ये ड्राई हो जाती है और इससे जॉइंट पेन की भी समस्या बढ़ जाती है। तो इसलिए फ्रेंड्स, कोई भी।